हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का All About Life में। इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं मार्केट के दो पॉपुलर हेयर कलर्स को। पहला है godrej expert rich cream hair colour, दूसरा है Garnier black naturals oil enriched cream colour. इन दोनों ही हेयर कलर्स में अमोनिया नहीं है। दोनों ही दावा करते हैं कि ये 100% ग्रे कवरेज देते हैं। सबसे पहले हम इनके प्राइस एंड साइज़ को कंपेयर कर लेते हैं। 20 ग्राम प्लस 20 एम एल के लिए गोदरेज का प्राइस है थर्टी रुपीज़, गार्नियर महंगा है, इसका प्राइस है थर्टी सेवन रुपीज़। इन दोनों का शेल्फ लाइफ है दो साल। दोनों ही हेयर कलर्स मैन विमेन दोनों के लिए हैं। अब हम इनके इंग्रेडिएंट्स को कंपेयर कर लेते हैं। गोदरेज में है aqua, hydrogen peroxide, cetyl alcohol, S L S, ascorbic acid, paraffinum liquidum, aloe vera extract, milk protein. इसमें और भी चीज़ें हैं। गार्नियर में है टाइप थ्री हेयर कलरेंट, इसमें water, glycerine, S L S, ascorbic acid, black tea ferment, sweet almond oil, hydrogen peroxide के अलावा अल्कोहल भी है। गार्नियर बालों पर सिर्फ पंद्रह मिनट रखना होता है, गोदरेज को तीस मिनट के लिए रखना होता है। इन दोनों ही कलर्स के साथ ग्लव्स नहीं मिलता। अब बारी आती है फाइनल रिजल्ट्स की। ये दोनों ही हेयर कलर ग्रे हेयर को अच्छे से कवर करते हैं। इन दोनों ही हेयर कलर्स में बहुत ढेर सारे केमिकल्स डाले गए हैं। इन दोनों में पीपीडी है जिसकी वजह से एलर्जी हो सकती है। मेरे पापा ने इन दोनों ही हेयर कलर्स को इस्तेमाल किया है। उनके according godrej hair colour Garnier से ज़्यादा लंबे समय तक बालों पर टिकता है और काफ़ी नेचुरल सा कलर देता है। बेस्ट पार्ट, ये garnier hair color से अफोर्डेबल भी है। इन दोनों का Purchase Link आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इन दोनों हेयर कलर्स में आपका फेवरेट कौन है मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। ऐसे और भी Videos देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। टेक केयर, बाय बाय।